नमस्कार दोस्तों, मैं आशु आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel digital study point में। तो दोस्तों, आज की हम अपनी इस वीडियो में 20 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को देखेंगे जो ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोस्तों, इन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से कर लेना है और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले ऊपर आई बटन में इसकी प्लेलिस्ट दी है, यदि आपको और क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट से सीरीज से देखना है क्वेश्चंस तो आप वहां से उसे देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, वित्त आयोग है। दोस्तों, फाइनेंस कमीशन क्या है? क्या यह विधिक न्याय या लीगल बॉडी है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी अर्थात गैर संवैधानिक निकाय है? गैर संवैधानिक निकाय दोस्तों वह होती हैं जिनका उल्लेख संविधान में नहीं होता है, वह गैर संवैधानिक निकाय कहलाते हैं। या फिर संवैधानिक निकाय अर्थात स्टैचुटरी बॉडी, जो संवैधानिक निकाय वह कहलाती हैं, वह बॉडीज होती हैं जिनका उल्लेख हमारे संविधान में जब लिखा हुआ था तब उस संविधान में उल्लेख मिलता है, वे कहलाती हैं स्टैचुटरी बॉडीज। तो दोस्तों, जो फाइनेंस कमीशन है जिसका उल्लेख आर्टिकल थ्री टू एट्टी में किया गया है वित्त आयोग का, तो इसका जो उल्लेख है वह संवैधानिक है। दोस्तों, यह एक संवैधानिक निकाय है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसका फॉर्मेशन देखते हैं। दोस्तों, इसका फॉर्मेशन हुआ था 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यावन में। और दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ज्यूरिडिक्शन में रहती है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर और इसके जो अभी कमीशन के जो हेड हैं वह एन के सिंह हैं, जो आई ए एस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत चुनाव आयोग का प्रावधान किया गया है? दोस्तों, संविधान के आर्टिकल नंबर 324 में चुनाव आयोग अर्थात इलेक्शन कमीशन को रखा गया है। अर्थात इलेक्शन कमीशन जो है दोस्तों, जिसके हेड अभी कौन है आप कमेंट बॉक्स में बताइए अभी प्रेजेंट में, और इसको आर्टिकल 324 में रखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी डिटेल देखते हैं। दोस्तों, चुनाव आयोग की जो स्थापना हुई थी वह 25 जनवरी 1950 को हुई थी, इसीलिए 25 जनवरी को हम हर साल 25 जनवरी को चुनाव का दिन अर्थात चुनाव निर्वाचन आयोग का जो दिन मनाया जाता है। दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। कहाँ पर? निर्वाचन सदन अशोक रोड के पास में। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। दोस्तों, वायु का वेग किसके द्वारा मापा जाता है? वायु का वेग एनीमोमीटर के द्वारा मापा जाता है। दोस्तों, बैरोमीटर के ना से इसकी आर्द्रता नापी जाती है और वायु की आर्द्रता हाइड्रोमीटर से नापी जाती है और वायु का वेग एनीमोमीटर से मापा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिग बैंग सिद्धांत किसकी व्याख्या करता है? दोस्तों, जो बिग बैंग है, जो बिग बैंग सिद्धांत है वह दोस्तों किसकी ब्रह्मांड की व्याख्या करता है, यूनिवर्स की व्याख्या करता है बिग बैंग सिद्धांत। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं। दोस्तों जो प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं वह किस प्रकार के सेल होते हैं? कि वे, क्या वे सौर सेल हैं, ऊष्मीय सेल हैं, क्या सोलर सल्फर सेल हैं या मोलर सेल हैं? दोस्तों जो प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं वह सौर सेल होते हैं, अर्थात जो सोलर सेल है वह फोटो इलेक्ट्रिक फोटोवोल्टिक सेल कहलाते हैं। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। दोस्तों जो फोटोवोल्टिक सेल होते हैं वह सोलर सेल नाम से भी जाने जाते हैं और ये सेमी कंडक्टर के डिवाइस होते हैं जो जो सनलाइट होती है और सनलाइट को किसमें इलेक्ट्रिसिटी में चेंज करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जो photo electric photovoltaic solar cell कहलाते हैं, इनसे जो सनलाइट लेकर यह इलेक्ट्रिक सेल में चेंज करते हैं। इफिशियंसी यदि इसकी रेंज देखें तो दोस्तों इसकी रेंज 40% तक होती है और इससे ग्रीन हाउस इफेक्ट भी कम रहता है। यूज़ रेंज फॉर पोर्टेबल, और दोस्तों स्पेस में इलेक्ट्रॉनिक्स में इसका बहुत उपयोग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, निम्न में कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र माना जाता है? दोस्तों किसका जो है वह पारिस्थितिक तंत्र माना जाता है, अर्थात कृत्रिम आर्टिफिशियल इकोसिस्टम कौन सा है? दोस्तों धान का जो खेत होता है, राइस फील्ड, वह कृत्रिम अर्थात आर्टिफिशियल इकोसिस्टम माना जाता है, क्योंकि वन, यदि हम फॉरेस्ट की बात करें, घास का मैदान, ग्रासलैंड की बात करें और लेक, तो ये तीनों दोस्तों कृत्रिम नहीं है, अर्थात मानव द्वारा निर्मित नहीं होते हैं, यह नेचुरल हैं, इसलिए नेचुरल इकोसिस्टम में आते हैं, क्योंकि फॉरेस्ट खुद खुद बनता है, ग्रासलैंड खुद से, और लेक आर्टिफिशियल होती हैं, बट मैक्सिमम लेक जो नेचुरली होती हैं वह होती हैं, इसलिए जो राइस का खेत है, जो घन धान का खेत है, वह हम खुद निर्मित करते हैं, इसलिए राइस का खेत कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नाभिकीय संयंत्र में शीतलक और मंदक के रूप में प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। दोस्तों जो नाभिकीय संयंत्र है, न्यूक्लियर रिएक्टर में जो मॉडरेटर और कूलेंट का जो यूज़ होता है, जो सब्सटेंस यूज़ होते हैं, उससे किससे होते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है हैवी वाटर, अर्थात बी इसका सही आंसर होगा। डी टू ओ दोस्तों इसका फॉर्मूला होता है डी टू ओ, अर्थात हैवी वाटर, भारी जल। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के कौन से भाग के अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था के प्रावधान दिए गए हैं? दोस्तों जो पंचायती राज व्यवस्था है दोस्तों, इसको हमारे नौवे अर्थात भाग नौ में इसका उल्लेख किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी डिटेल देखते हैं। सहकारिया सहकारिया आयोग किसके संबंध की समीक्षा करने के लिए स्थापित किया गया था? दोस्तों यह नेक्स्ट क्वेश्चन है। जो सहकारिया कमीशन है दोस्तों, वह सेटअप की गई थी रिव्यू और किसके संबंध के समीक्षा करने के लिए। दोस्तों इसका आंसर है केंद्र और राज्य दोनों की मध्यस्थता के बीच समीक्षा करने के लिए सहकार्य समिति की स्थापना की गई थी, सेटअप किया गया था। ये रही इसकी डिटेल दोस्तों। सहकार्य समिति की स्थापना पूछी जाए तो कब की गई थी? उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना की गई थी, जो भारत सरकार द्वारा की गई थी। सहकार्य आयोग का चार्टर विभिन्न पोर्टफोलियो पर केंद्रीय राज्य संबंधों की जांच करना और भारत के संविधान के ढांचे के भीतर परिवर्तन का सुझाव देना था। आयोग का नाम इतना था क्योंकि इसका नेतृत्व न्यायमूर्ति किसने, इसका नाम यदि पूछा जाए कि किसने नेतृत्व किया था तो न्यायमूर्ति रणजीत सिंह ने सहकारिया कमीशन के अध्यक्ष भारत के सुप्रीम कोर्ट से सेवानिवृत्त न्यायाधीश थे, क्योंकि जो हमारे सुप्रीम कोर्ट है दोस्तों उससे सेवानिवृत्त हो चुके थे। समिति के जो अन्य सदस्य थे उनमें से श्री बी शिवरामन कैबिनेट सचिव थे, जो डॉक्टर एस आर थे, सेन आईबीडीआरडी के पूर्व अध्यक्ष, जो दोस्तों Bank है ना I B R D Indian Bank for Reconstructive Development, और राम सुब्रमण्यम सदस्य सचिव थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग है। दोस्तों विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, अर्थात इसका आंसर बी सही होगा। दोस्तों बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है, रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है और एनीमिया विटामिन के की कमी से होता है। दोस्तों यदि हम नाम, यदि इनके रासायनिक नाम की बात करें तो दोस्तों इसके लिए एक ट्रिक है, रथ एक टीका है। इससे दोस्तों आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। इसका vitamin A retinol, vitamin B thiamine, vitamin C ascorbic acid, vitamin C quino, vitamin D का क्विनोफिनॉल और टेकोफेरॉल विटामिन ई का सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सतत प्रक्रिया जिसके अंतर्गत प्राचीन चट्टानों का रूपांतरण नई चट्टानों में हो जाता है कहलाती है। दोस्तों जो प्राचीन चट्टानें होती हैं उनका रूपांतरण जो नई चट्टानों में हो जाता है वह ऑक्सीजन चक्र कहलाती हैं, अर्थात ऑक्सीजन साइकिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विटामिन बी टू को इस नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन के नाम से भी जाना जाता है और रेटिनॉल हम अभी बता चुके हैं, ascorbic vitamin C, acetic acid, acetic acid का सूत्र दोस्तों C H three C O O H होता है। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं दोस्तों। टेबल नंबर टू है दोस्तों, ये विटामिन बी की है, जिसमें विटामिन बी के कुल जो प्रकार होते हैं उनके टाइप के नाम दिए गए हैं। जैसे विटामिन बी वन को थायमिन के नाम से जाना जाता है, विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन के नाम से, विटामिन बी थ्री को नियासिन, विटामिन बी फाइव को pantothenic acid, vitamin B six को पायरोडॉक्सिन, विटामिन सेवन को बायोटीन, विटामिन नाइन को फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन के नाम से जाना जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वास्को डी गामा, जो दोस्तों वास्को डी गामा थे वह का किस भारतीय शासक ने गर्मजोशी से स्वागत किया था? जो दोस्तों वास्को डी गामा हमारे भारत की जिसने खोज की थी चौदह सौ में उनका स्वागत जब वह भारत आए थे, क्योंकि वह यूरोप से आए थे और अपने यहाँ आए थे केरल के केरल के तट पर, तो किसने? जमोरिन ने इनका स्वागत किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में किस तिथि को संविधान दिवस मनाया जाता है? दोस्तों संविधान दिवस हमेशा उन 26 नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि जब संविधान बना था तो कुछ संविधान के कुछ क्लॉज 26 नवंबर को लागू तुरंत कर दिए गए थे, परंतु बाकी जो क्लॉज थे दोस्तों पूरा संविधान 26 जनवरी को लॉन्च किए गए थे, अर्थात लागू किए गए थे। तो इसलिए 26 जनवरी को रिपब्लिक डे मनाया जाता है और 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर पुर्तगालियों द्वारा दहेज के रूप में अंग्रेज राजा चार्ल्स को दिया गया था? दोस्तों जो पुर्तगालियों का लिए, पुर्तगालियों द्वारा अर्थात जो हमारे पुर्तगालियों ने हमारे वहाँ पर जब राज किया था उस टाइम की बात है, जब अंग्रेज आए थे तो उनके चार्ल्स को दोस्तों मुंबई राज्य दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों ये थे हमारे क्वेश्चन। तो यदि आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बताइए, और यदि आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.